वो जो नाव जा रही है वो हमारा यहां से निकलने का इकलादा रास्ता थी मुझे लगा मजा आएगा इतने खुपसूरत होने के बाबजूल लोग यहां पिछले 250 सारों से टिक नहीं पाए लेकिन अगले साथ दिनों तक हम वही करने की कोशश करने बाले हैं और अंधेरा होने से पहले हमारे पास चार गंटे हैं यहां बहुत कर्मी हैं रहने के लिए को जगा बनानी होगी हम यहीं पर क्यांप क्यों नहीं लगा लेते यह अच्छे लग रही है तो चलो शुरू करते हैं हम तीनों जाकर लकडिया लेकर आएंगे और तुम दोनों कैम्प लगाएंगे हां मज़े करना चलो शॉन कमाँ चैनला कैम कैसे लगा थे मुझे तो नहीं पता तो हम तुरंट ही काम पर लग गए लेकर हमें सालधान है ना होगा क्यूंकि हमारे उपर दुनिया का सबसे खतरनात पेड़ है इसमें जहरीला रस होता है जो तुमारी जान ले सकता है और इसी बीच नोलन और मैक एक पाइपट बना रहे थे मेरे इसाब से तु यह काफी अच्छा बनाया है ना इसमें भी आग नहीं लगी है यह बस आग लगाने के जगा है और शॉन ने हमारे कैंप के लिए प्रेम बनाना शुरू कर दिया तुम्हें यकीन है यह हम पर नहीं गिरेगा लग रहा है जैसे शॉन हमारे डैड है ऐसा और थोड़ा और सामान इकठा करते करते हमें आजमास को जानवर भी दिखाई दिये वाओ इन चिकन्स को तो देखो एई रुको इस तरह भागो मत और हमें जल भी पता चल गया कि यह चिकन्स हमसे इतना डर क्यू रहे थे तुम क्या कर रहे हो आ रुको यह क्या है और यह जो कि अपने साथ एक पानी और सबसे एक प्लेर किसी को चोट लगी तो और जब दक सूरज धला हमने लगभग सारा काम निप्टा लिया था सिर्फ एक चीज को छोड़कर करता हूं कि आज मुझे अच्छी नीट आएगी बस आज बारिश ना हो खल हमें एक बड़ा कैम बनाना होगा और हमसे मेरा मतलब है जैड हमारे लिए बड़ा कैम पनाएंगे हाँ ठीक हो जी में तुम मॉम जैसे हो शॉन डैड है हम चला सोने अगले दिन मिलेंगे मेंद की पहली रात के दौरान हम खूब कर्बटे बदल रहे थे और हमसे मेरा मतलब है तो अच्छी बात यह है कि हम अगले दिने से ठीक करेंगे दूसरे दिन का में अब्जेक्टिव सिंपल है हमें बनाना है एक बड़ा रेंप्रूफ शेल्टर बेटने के लिए एक नरम सीट ताकि मेरा पिछवाडा ना दुखे और एक बहतर फार पेट मेरा पिछवाडा भी दुख रहा है हम कुछ लंबी और मजबूत लकडिया ठूट रहे हैं जिन्हें हम क्याम की उपर लगा सके ताकि बारिशोने बल पानी उपर ना जमा होकर इ अपनक हम नए कैम के लिए सावान जुटाने में बिजी थे मैक और नोलन बिजी थे सीट धूरने में तुमने वह देखा हाँ वह और अरंचीज क्या है अम इसे बना सकते हैं बूर यह एक नेट भी है हम इस नेट से मुल्गिया पंकट सकते हैं यह कीडे कहां से आगे करीब 90 परसेंट यहां पर चाओ ही रहेगी मैक और नोलन नारियल तोड़ रहे थे चेक है संबल कर चाकू बहुत बढ़ा है क्या पात है यह तो बढ़िया है और अफकोर्स चिकन पकड़ने की कोशिश कर रहे थे चिकन्स भागो भागो यह तुम क्या कर रहे हो मैंने उनकी जान बचाई दूसरा दिन खत्म होने बाला है तो तो तुम सब को कैसा लग रहा है नोलन बहुती बढ़िया शाद हम इस ब है अगर आप सोच रहे हैं कि हम सम्मिंदर में क्यूं है तो ऐखो क्योंकि यहां रखते ही नहा सकते हैं बागी पानीखाना बनाने में और आपन्यासर ना मरने में काम आएगा कि यहां सभी को पानी थोड़ा सा संभल कर इस्तमाल करना होगा आज ही का रुको तुमने भी क्या का चौन थोड़ा ध्यान दिया करो ठीक है सॉरे काफी रात हो गई है सोने चलते हैं हम नहीं जानते थे लेकिन यह आईलेंड फीरे मकोडों से भारा पड़ा है जो रात भर हमें काट कर परिशान कर रहे थे और पता नहीं क्यों लेकिन चैनलर और मुझे सबसे ज्यादा परिशानी कुई है मुझे कल रात बिलकुल नीम नहीं आई शायद यह मेरी अब तक की सबसे बेकार रात थी देखो सिर्फ मेरे हाथ पर कितने काटने के निशान है देख रहे हो और जब तक हम अपनी मींद पूरी करने की कोशिश में थे आप समझी सकते हैं कि बाती तीनों बिना किसी देख रहे कि क्या कर रहे होंगे चलो मुर्गयां पकड़े नहीं चलो मचली पकड़े के उस कोने में मुझे और नोलन को एक नेट मिला आज हम बनाने जा रहे हैं मुर्गयों के लिए जान यह है कि हम यहां एक बड़ा नेट बिचाएंगे उसे उपर रसी से बांधेंगे अब फिर पूम फंस गई इसा लग रहा था कि मानों में मरने वारा हूं बॉइस के मन में जो आ रहा था वो कर रहे थे नेट बहुत मजबूत है क्या यह लो हो गया इन्होंने करीब 30 मिनिट नेट को पॉफेक स्क्वेर में काटने में लगा दिये फिर इन्होंने रसी को पेड़ की डाली के उपर फ मुझे लगा तुम लोग कोई ठंका काम कर रहे होंगे सच कहूं तो मुझे बस ये सब बत की बरबादी लगी यूगि इनके अगले तीन घंटे सिर्फ और सिर्फ इंतजार करने में बीते लेकिन पता नहीं क्यों मैक हार मानने को तयार ही नहीं था और आखिरकार थोड़ा और इंतजार करने के बार था तो यह था रखिर शान्थ यह हमारा नए प्रायन है उस राफ्ट वाले बंची की आदमे तुमने इसके साथ इतना अच्छा परताब किया है मुझे यकीन है कि अगर तुम इसे नीचे रखोगे तो यह भागेगा नहीं रखोगा नीचे रखो तुमने ब्राइन के साथ गया किया वो तो हमारा दोस्त है ना लेकिन मैंने उसे दोखे से पकड़ा था तो और जब तक हमने ब्राइन को पकड़ कर वापस आजाद किया यहां का तापान काफी गिर चुका था जिससे हम सब को इतनी ताकत मिल चुकी थी कि हम एक एडवेंचर परचा सके मेरे पीछे वो आइलेंड देख रहे हो हम वहाँ बर जाने वाले हैं मैक चलो चले मैं जाता हूं आप क्या सोच रहे होंगे इतने अच्छे आइलेंड को छोड़कर हम समंदिर के बीचे चक्टान पर क्यों जा रहे हैं और सच कहूं तो मुझे जवाब नहीं प को लेहरे कापी बडी लग रही है और वो हमारी तरफ यारे हैं उक यहां तरह पानी के भी सिर्ण कराहिए इस अÓठय कर देख दू तून टरफ पारी कैसे डख लाएय ये चट्टाने भिसलन भरी है इम उपर जा रहे हैं रहे हो तो कंल का है वाग क्या नजारा है हमने कर द कि अब नीचे कैसे उतरेंगे कि अब कर दिखाया पता नहीं क्यों किया